Oppo F fifteen, A fifty three और ए नाइन। जी हाँ, यदि आपके पास ओप्पो के इन तीनों स्मार्टफोन में कोई भी स्मार्टफोन है या आपके पास ओप्पो का कोई भी स्मार्टफोन है, कोई भी, और उसमें गलती से लॉक लग गया है आपसे और आप उसे अनलॉक करना चाहते हैं, वो भी बिना सर्विस सेंटर गए, बिना उसके डाटा को लॉस किए और बिना कंप्यूटर के हेल्प से, तो ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए है, जिसे देख के आप अपने ओप्पो में लगे हुए लॉक को अनलॉक कर पाएंगे। तो चलिए बिना देरी के इस वीडियो को यहाँ पर शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले आपको मैं ये बता कि यदि आपको हमारे वीडियो से कोई भी हेल्प मिलती है तो आप हमारे लास्ट में इस वीडियो को लाइक करके जाएं, वरना आप चाहें तो इस वीडियो में लास्ट में डिसलाइक कर सकते हैं, यदि आपको पसंद नहीं आती है तो कोई बात नहीं है। अब चलिए आपको इस वीडियो को हम यहीं पे शुरू करते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, यदि आपके पास ओप्पो का एफ सीरीज़ का एफ फिफ्टीन, ए सीरीज़ का ए फिफ्टी थ्री और ए नाइन है, और इसके अलावा यदि आपके पास ओप्पो का कोई भी हैंडसेट है जो आज के डेट में मार्केट में अवेलेबल है और लोगों के पास है, यदि उसमें किसी कारण से छोटी गलती बड़ी गलती, यदि उसमें लॉक लग गया है, कोई बात नहीं, घबरा रही, आपको घबराना नहीं है। इस वीडियो में आपको बस एक ही काम करना है कि इस वीडियो को पूरा देखना है। आप यदि पेशेंस के साथ इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो आप ये सीख पाएंगे कि किसी भी ओप्पो में लगे हुए लॉक को कैसे अनलॉक किया जाता है। जी हाँ, और वो भी बिना कंप्यूटर के हेल्प से, बिना एफआरपी मारे हुए, बिना आपके डाटा को लॉस किए बगैर हम आपको यहाँ पे पूरा ऑफलाइन तरीके से अपने हैंडसेट को अनलॉक करने का तरीका बताएंगे। तो इस वीडियो में पूरा बने, पूरा देखें, सीख जाएंगे। करना कैसे है इसे अनलॉक, ये भी जान लेते हैं। पहली बात कि ये आपका लॉकिंग इंटरफेस है, जैसा कि आपके अभी हैंडसेट में आप देखेंगे, हाँ आपका हैंडसेट चार्ज होना चाहिए, मिनिमम सिक्सटी परसेंट चार्ज होना चाहिए। यदि चार्ज नहीं है तो उसे चार्ज में लगा दें। आपको कोई भी सिम निकालने की ज़रूरत नहीं है, इंटरनेट ऑफ करने की ज़रूरत नहीं है, जो है जैसा है रहने दें, आपको कुछ भी नहीं करना है, एक्स्ट्रा काम आपको नहीं करना है। अब आपको ये रहा आपका लॉकिंग इंटरफेस। अब इसे एक बार आपको सिर्फ ऊपर की तरफ स्वाइप अप करना है इस तरह से, और यहाँ पे आपसे पिन पैटर्न पासवर्ड आपसे मांगा जाएगा। मेरा यहाँ पे पैटर्न दिखा रहा, मतलब लास्ट टाइम जिसका ये हैंडसेट है उन्होंने यहाँ पे पैटर्न लॉक लगाया था, भूल गए वो, कोई बात नहीं है। अब आपको यहाँ पे गौर करने वाली बात है वो मैं बता देता हूँ। एक गलती जो अक्सर हर आदमी करता है, 99% लोग यही गलती करते हैं। यदि वो अपने पासवर्ड को भूल जाते हैं तो वो नया नया पासवर्ड ट्राई करते हैं कि उनको लगता है शायद वो उन्होंने ये लगाया हो वो लगाया हो, लेकिन ऐसा होता नहीं है। निन्यानवे परसेंट लोग ये गलती करते हैं और अपने हैंडसेट को परमानेंटली लॉक कर लेते हैं। कैसे करते हैं? वो यहाँ पे बाबा गलत गलत पासवर्ड लगाएंगे और जब नहीं खुलेगा फिर नया लगाएंगे। इस तरह से क्या है कि वो करते करते पाँच बार से ज़्यादा कर देते हैं, तो यहाँ पे सेकेंड का टाइम आ जाता है परमानेंट लॉक का। यदि वो फिर भी ट्राई करते रहेंगे तो फिर मिनटों में आएगा, घंटों में आएगा और उसके बाद ये परमानेंट लॉक हो जाएगा कुछ दिनों के लिए। फिर वो जाएंगे सर्विस सेंटर, और सर्विस सेंटर जाने का मतलब हो जाता है आपके सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेटा आपके लॉस हो जाएंगे, वो आपके हैंडसेट को फॉर्मेट मार के दे देंगे और आपसे हज़ार रुपये से लेकर के पाँच हज़ार रुपये तक चार्ज का वो कर सकते हैं। वो डिपेंड करता है कि आपने कितना बार यहाँ ट्राई किया गलत पासवर्ड। अब आपको करना क्या है ये बता देते हैं। नीचे आपको देखना है, सिर्फ उसी के नीचे दो ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। पहला है राइट साइड में बैक का बटन, दूसरा है लेफ्ट साइड में इमरजेंसी कॉल का बटन, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, जहाँ पे मेरी उंगली यहाँ पे रखी हुई है। अब आपको इसे ही यहाँ पे क्लिक करना है, तो चलिए इसे क्लिक कर देते हैं। जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने इमरजेंसी कॉल्स का पेज ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब जैसा कि ये आप देख रहे हैं, यहाँ पे आपको एक कोड इंटर करना है। अब आप सोच रहे होंगे कि इमरजेंसी कॉल का इस्तेमाल क्या मतलब अनलॉक करने के लिए ये कैसे पॉसिबल है। दस सेकेंड रुकिए, आपको भरोसा हो जाएगा। हम यहाँ पे एक कोड डालेंगे, वो कोड है star hash eight double nine और हैश। जैसे हमने यहाँ पे एक क्लिक किया, आप देख सकते हैं हमारे हैंडसेट का इंजीनियर मोड एक्टिवेट हो गया है, मतलब हमारा इंजीनियर मोड में मतलब हम इंटर कर चुके हैं। अब जैसा कि इसका नाम है इंजीनियर मोड, इससे आपको साफ ये अंदाज़ा लग गया होगा कि एक इंजीनियर क्या कर सकता है आपके हैंडसेट में। ये आपके हैंडसेट का इंजीनियर इसे कहा जाता है सर्विस सेंटर में, क्योंकि सर्विस सेंटर में भी आपके हैंडसेट में कोई भी यदि सॉफ्टवेयर के रिगार्डिंग प्रॉब्लम है, वो उसे इंजीनियर मोड के इस्तेमाल से ही उसे ठीक करते हैं और आपसे पैसा वो ले लेते हैं। लेकिन यदि आप इसके बारे में जानते हैं तब तो कोई बात नहीं, आप यहाँ छेड़छाड़ कर सकते हैं। यदि नहीं जानते हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है अपने मन से यहाँ कुछ भी बटन क्लिक ना करें, क्योंकि ये आपके हैंडसेट के लिए डेंजरस हो सकता है। आपको यहाँ पे करना क्या है वो जान लीजिए। इन सारे ऑप्शनों में आपको जो एक ऑप्शन है जिसका नाम है मैनुअल टेस्ट, उसे आपको क्लिक करना है। इससे पहले कि हम मैनुअल टेस्ट को क्लिक करें, आपको बता देते हैं, यदि आप इंजीनियर मोड के बारे में एक पूरा वीडियो देखना चाहते हैं जिससे सीख करके आप स्मार्टफोन के मास्टर बन जाएंगे, बिना देर किए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबा लीजिए, क्योंकि हम आने वाले कुछ दिनों में इंजीनियर मोड पे एक स्पेशल वीडियो बनाने वाले हैं। तो फिलहाल आपको करना क्या है वो जान लेते हैं। यहाँ पे मैनुअल टेस्ट जो नंबर फोर पे है, इसे यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे इसे क्लिक करेंगे आपके सामने फिर एक नया पेज आ जाएगा, लेकिन इस पेज पे भी आपको कुछ नहीं करना है। सबसे लास्ट में आपको जाना है, जो कि आपका अदर का पेज है। हम इस तरह से स्वाइप करते जाएंगे और सबसे लास्ट में पहुंच जाएंगे, जो कि अदर का पेज है, और हम यहाँ पे अदर वाले पेज पे पहुंच चुके हैं। अब जैसा कि इसका नाम है आप देख सकते हैं अदर अदर पेज पे टोटल पाँच ऑप्शन आपको देखने को मिल रहे हैं। इन पाँचों ऑप्शनों में शुरू के दो ऑप्शन, स्क्रीन बैकलिस्ट टेस्ट और read write important lock test आपको टच भी नहीं करने हैं। आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन जो कि है key status, database version, reading reset complete indicator, इन्हीं तीनों का इस्तेमाल करके अपने हैंडसेट में लगे लॉक को आपको अनलॉक करना है। उससे पहले कि हम आगे का प्रोसेस आपको समझाएं, उससे पहले आपको एक इंपॉर्टेंट बात मैं बता देता हूँ। मैं इसे थोड़ा आपके लिए जूम कर देता हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे एक ऑप्शन है जिसका नाम है डेटाबेस वर्जन। आपको इसमें अपने लॉक हुए ओप्पो के हैंडसेट में इसे चेक करना है। यदि आपका भी डेटाबेस डेटाबेस वर्जन सेम यही दिखा रहा है तो इसका मतलब कि आपका हैंडसेट अनलॉक हो जाएगा मेरे बताए गए इस ट्रिक से। यदि आपका इससे अलग है तो आपको थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि हर एक ओप्पो के हैंडसेट का अपना एक अलग अलग डेटाबेस वर्जन होता है और जब तक आप इसमें अपडेट नहीं करेंगे आपका हैंडसेट अनलॉक नहीं होगा। तो दिक्कत एक और यहाँ पे आती है निकल के कि हर एक ओप्पो का तो अलग अलग डेटाबेस वर्जन हो सकता है और उसे इसी वर्जन में चेंज करने का तरीका भी अलग अलग होता है। तो सबके मैं यहाँ पे कवर नहीं कर सकता, वरना ये वीडियो कम से कम दस घंटों की बन जाएगी। तो उससे बेटर है, उससे अच्छा है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए हमें कमेंट में बताएँ कि आपका डेटाबेस वर्जन क्या है और आपके पास कौन सा ओप्पो का हैंडसेट है, ताकि मैं या फिर हमारी टीम आपको विद इन टेन सेकेंड, जी हाँ टेन सेकेंड में आपको एक रिप्लाई देंगे और उस रिप्लाई के हेल्प से आप अपने डेटाबेस वर्जन को सेम इसी वर्जन में अपडेट कर पाएंगे, तब आपका हैंडसेट अनलॉक हो जाएगा। फिलहाल फिलहाल हम ये मान के चलते हैं कि आपका भी डेटाबेस वर्जन सेम यही है या आपने हमारे हेल्प से इसे चेंज कर लिया है। तो अब आपको आगे कौन सा प्रोसेस अप्लाई करना है, आपको इसी डेटाबेस वर्जन को कंटिन्यूअसली जल्दी जल्दी तेरह बार क्लिक करना है। तो चलिए इस प्रोसेस को भी यहाँ पूरा करते हैं। One two three four five six seven eight nine ten eleven twelve और थर्टीन। जैसे ही हमने इसे थर्टीन बार मतलब तेरह बार क्लिक किया, आपके हैंडसेट का मास्टर अनलॉकिंग मोड एक्टिवेट हो जाता है। अब आपको ये चेक करना होगा कि आपका मास्टर अनलॉकिंग मोड एक्टिवेट हुआ कि नहीं हुआ। उसे चेक करने के लिए हम सबसे लास्ट के पेज को यहाँ पे, ऑप्शन को यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे आपको यहाँ एक पास लिखा हुआ मैसेज देखने को मिलेगा। इसका मतलब कि आपके हैंडसेट का मास्टर अनलॉकिंग मोड एक्टिवेट हो गया है और आपका हैंडसेट अब अनलॉक होने के लिए रेडी है। तो चलिए इसे अभी यहाँ पे बैक करते हैं और जो हमारा लास्ट का स्टेप है उसे यहाँ पे पूरा करते हैं, वो है की स्टेटस को क्लिक करना, जो नंबर थर्ड पे है। तो चलिए इसे क्लिक करते हैं। जैसे ही आप इसे क्लिक करेंगे आपके हैंडसेट में लगा हुआ सारा लॉक यहाँ पे टूट जाएगा। जैसे आप यहाँ पे लाइव देख सकते हैं, सारे की हमारे पास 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 दिखा रहे हैं। इसका मतलब कि आपका हैंडसेट अनलॉक हो गया। तो इसी बात पे आप वीडियो को एक लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो चलिए अब इसे चेक करते हैं कि आपका हैंडसेट अनलॉक हुआ कि नहीं हुआ। तो इसे बैक करते हुए चलेंगे इसके होम स्क्रीन पे।
और फ्रेंड जैसा कि आप देख सकते हैं हमने सक्सेसफुली इस ओप्पो के हैंडसेट को अनलॉक कर लिया है। तो आप भी इस मेथड का इस्तेमाल करके अपने किसी भी ओप्पो के हैंडसेट को अनलॉक कर सकते हैं, वो भी बिना कंप्यूटर डेटा के, बिना कंप्यूटर का और बिना आपके डेटा का लॉस किए बगैर। तो यदि आपको कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो हमें कमेंट करके बताएं आपके पास कौन सा ओप्पो का हैंडसेट है और आपका डेटाबेस वर्जन क्या है, वो भी चैनल को सब्सक्राइब करते हुए आपको कमेंट करना है, ताकि हम आपकी विद इन टेन सेकेंड एक रिप्लाई देंगे और उस रिप्लाई की हेल्प से आप भी अपने हैंडसेट को अनलॉक कर पाएंगे। तो आगे भी इसी तरह के नए नए ट्रिक्स को देखने के लिए आप चाहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट नए वीडियो में एक नए ट्रिक के साथ। तो देखते रहें रिव्यू Revealed.